हरियों मैं स्वार्ति वीरा कुड़ो नाना सवक उपाशना केंद्र और सेश्ट्रेक ऑफिस में मैं इंस्पेक्टर हूँ मैं बापु भक्ति में मैं 1998 साल से हूँ और आज अभी मैं आपको अभी मंत्री जल के जल का जो मुझे अधुब हुआ वह आपको बताने जा रही हूँ मैं लादाय से ऐसंदु दुर जिला में बहुत पड़ पोई हु नहीं रहा था पिशले 20 मैंने सब एजेंट को बूला था कि कुछ भी करके मुझे सेल करना है आप कुछ भी करके कोई भी हो मेरे पास लेकराना सब लोग आ रहे थे लेकिन कल बूलेंगे परसों बोलेंगे ऐसा बोलेंगे वां पस ज्या wavelength लेकिन क्यों ये बता दें नहीं थे वोते हैं कि मैं हमारे भगवान को ऐसा फूल चड़ाएंगे तुसे कॉल बलते है मराथी में वह कॉल मिलेगा तो यह हम लग प्रॉपर्टी ले ले लेंगे तो गुए लोग क्यूं नहीं ले रहे हैं तो बोलते हैं वह उन्होंने बोला कि अबगवान उनको कॉल ही नहीं दे रहे हैं आपकी प्रॉपर्टी यह जगह बराबर नहीं है ऐसा वह बंदिर का पुजारी उनको बोलता है इसलिए वह लोग नहीं आ रहे हैं तो मैं बोले कि पागल लोग है मेरे घर में बादा हो यह नहीं सकती क्योंकि जब मैंने घर बांधा था यहां मैंने यहां से उदी बेजी थी और पूरा गर उदी इसके बारे में तो मैंने ध्यान नहीं दिया फिर क्या हुआ एक थोड़े दिन पहले एक अवरत का मुझे फोन आया तो उसने मुझे क्या बोला कि मैंने मेरे जमाई को तुमारा घर देखने को बेजा था तो पुड़े से आते आते उसका एक्सिडेंट हो गया तो फिर बो बाद में मुझे पता चले लगां कि लोग क्यों ऐसा बोल रहें वाद में एक अदमी आया तो जाने को वह पयसा उसे तो दो दिन में आने वाला पैसा एक मेना हो गया फिर भी नहीं आया तो व उसने भी छोड़ दिया मेरा लेना उसके पाद में एक आदमी आया तो उस ने उस पास पैसा भी था वे रेडी भी था ईह। ब्रख स reflect as कि आज आहिए हम लोग डिड़ करेंगे तो उसी दिन उसकी 15 सल की बेटी 16 सल के लड़के के साथ भागी तो अपने प्रॉब्ले में उलज गया ऐसे एक एक करके सब जाने लगे तो मुझे थोड़ा ताजूब होने लगा कि ऐसा क्यों हो रहा है सोचने लगे इस क्यों हो रहा है मैंने छोड़ दिया जाने दू जब जाना है तो जायیکा नहीं जाने तो नहीं जायेगा चुर इस एक दिन एक आउरत का वन आया बो लें कि मुझे आपका घर पसंद हैं आप आजाये हम लोग ले लेंगे तो मैंने बोल्ला कि कब आ जायओ त तो महीं दूसरा तो कोई गिराई है तो मैंने उसको हां बोल दिया मैं आती हूँ और फ्राडे नाइट को बैटके शनीोर बाती हूँ चैनिवार को हम लग प्रोसेस करेंगे तो मंडे को बैंक में जाएंगे तो तीन दिन में मुझे आपको लोन मिलेगा मेरा काम गुरुवार तक हो जाएगा यहाँ मुझे गुरुवार में आना ही था क्योंकि उस दिन अभी मंत्री जल मिलने वाला था तो वह बोली हाँ ठीक है तो मैंने शुकुरार रात का कोकण कन्या का टिकेट निकाल लेकिन क्या हो गया कि थास्टे आइंग में एक मैसेज ट्यूण और आउन हो गई मैं तो पूरी नीद में थी तो इतनी सुबह में किसका मैसेज हो सकता है कुछ अलग लगा मुझे मैंने वह निन आक खोलके मैसेज पढ़ा तो उस औरत का मैसेज था कि मेरी बेहन मर गई है मत आओ गाव में तो मेरा मुड़ी गया कि अभी यह और एक बैडोश आई कि मैरे घर के बादे में तो मैंने छोड़ दिया अभी वारा दिन तो कुछ नहीं बोल सकते मेरे पेपरस आपके पास तो मुझे बोला कि न विचारी पेट प्राब्ल्म है कि क्या हो गया कुछ बळीड़ा हूं में जगह में कुछ करना पड़ेगा कि कुछ जरूरत नहीं मेरे घर मैंने घर में उधी राली है बापू का पादू का पुजन हो गया तो उससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं करने आपको लेना है तो नहीं चोड़ दो तो बोला ठीक है आप दूसरा गिरेक देख दो तो मैं में ठीक है मैंने उस लेडी को उसके मोबाईल पर एससे में किया तो उसने की तो वोले कि आपका हजमन आइसा बोल रहा है कि इसलिए आप मेरे सब पेपर सब भेज दो वापस तो वोले कि मुझे लेना ही है और मैं आपको फाइनल आपके जगह लेनी वाली हूं तो उसके मेरे हजबन के साथ में गई और मेरा तब तक वेटिंग लिस्ट था वो गया था जो वेटिंग लिस्ट नाम तो मैं बोले कि यूप आया गया है उससे क्या देखो पहले देखो उसके दिमाग में अच्छा सोच आई अधरौए मुझे तो कि मेरा नाम उदर नहीं था तो मैंने मैंने रहे नाम कुण नहीं नाम क्यों ने तो मेरे पीछे एक आदमी था वो बोला कि गाड़ी निम्बर द दोसलती हैं तो मैंने गाड़ी निम्बर देखो तो मैंने गाड़ी निम्बर देखा तो गाड़ी नुमर उसका एक्सवागा था रहा धालत रहा और मेरा दस एक्सवागा था 17 मैं तो सब पढ़ता हूं लेकिन मुझे इसा मैं मन में नहीं आए कि तीकेट देखना चाहिए कि कौन सा तीकेट है और इसी तरह मेरे गाड़ी गए तो मैं बॉली चलो बापा की कोई लिला होगी वरना ऐसा नहीं हो जाए होता कि मैंने तीकेट निकाला और मैं देख नहीं प सारा बजे पहुंचे दुसरे दिन मनें ऑफिस रेटेंड किया रात को शाम को शाड़े पास बजे मैं लगजरी में बैठी और अकेले ही डीड करने आई क्योंकि मेरे पति को छुटी नहीं थी वो प्राइवेट में काम करते थे उनको चुटी नहीं तो मैं अकेली गई और जैसे मी गाउ में पहुंची वो मंगलवार था और अपने भीमंत्री चल का पहले दिन था नहाने का तो मैं गाउ में वो साथ में लेके गए थी मैंने नहा लिया और साड़ाइट बज़े मैंने मेरे सामने के बंगले में बापु भकत उनको दिखाया कि मेरे ओरिजिनल पेपर उन्होंने बोला था लाने को वह लाई अब देखिए एक तो बोला था कि ओरिजिनल डीड चाहिए दूसरा बोला था कि एने प्लॉट है उसका पास नहीं लिया चलो एक डॉक्यमेंटों कम हो गया अभी क्या करेंगे अभी तो नहीं लेगी तो मैंने दूसरे दो दिखाये तो बोले कि दूसरा भी ओरिजिनल नहीं है तो जरॉक से ओरिजिनल कैसा होते उन्होंने निकाल के दिखाया हम सब यह सब एरिया का प्लॉट एक ही टाइम पर अलोट हो था ओरिजिनल ऐसा होता है उन्होंने अपनी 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 दिखाई और मेरी कपी तो जी अभी कैसे होगा अभी तो यह डिट नहीं होगा मैं पूरी नर्वस होगी अभी तो मेरा यह घर नहीं जाएगा मैंने उसी दिन ज्ञाड के गाड़ी प वह भी बीचरी टेंशन में आगे कि क्या प्रॉब्लम हो गया भी वह आई और मैंने बोला कि ऐसे मेरे पास एक ही ओरिजिनल है दुसरा जेरॉक से ऐसे इनों ने बता है मुझे तो यही ओरिजिनल लग रहा था और घर के पर्मिशन का तो मेरे पास तागजी नहीं है तो उ प्रमिशन भीना तो यह नहीं होगा सब आपका क्लियर होगा इसलिए हम लोग डिशाड़ कर रहे कि यही लेंगी तो मैं खुश हो गई चलो यहां तक आया था कि अभी नहीं जायेगी जगा तो हां हो गया मैं खुश हो गे चलो फिर मुझे पता चला कि बाप्पा ने अग जो पॉजिटिव शुरू हो गया वो बाई वो अवरत मेरे सब पेपर्स लेके आगे गई वकिल के पास नोटरिक बनाई और फिर मुझे 12 बजे बुला लिया जेड़ी ऑफिस में जेड़ी ऑफिस में हमारे सब प्रसेश हो गया मैं 4 बज़े के बाद वो लोग बैंक में गये बहुत जाओ और कल हमपूरा कर देंगे फिर वो मैं跟गई बैंक में गई और रात को 9 बजे उसका फोन आया कि मैं बैंक में बैटी हूँ, बैंक में हमारी पूरी प्रोसेस हो गई है, आपके नाम का डिडी निकाल गया, डिमांड राफ तयार हो गया है, हम लोग कल मिलेंगे, आप मुझे ओरिजिनल पेपस दे दीजिए, मैं आपको ड इमांड राफ दे दूँगी, रिजिस्ट्रेशन ऑफिसर के सामने हम दोनों की साइन हो जाएगी, अपना वेवार इधर क्लियर हो गया, इसी तरह से 12 घंटों में सुबह 9 बजे, येस, उस लेडी ने बोला, रात को 9 बजे उसका फोन है, येस, आपका डिडी रेडी है, 12 गंटे में त्रीवी करम ने अपना काम कर दिया था, ये त्रीवी करम हम सब के रुदय में तो हमेशा पूरा का पूरा रहता है, लेकिन उसके तीन चरण कहा थे, मेरे लिए उसका एक चरण उस अवरत के गुद्धी में था, जिसने उसे मनाया कि नहीं, इसका ही घर ले ले दूसरा था जेड़पी आफिस में, एक ही दिन में सब, आधे ही दिन में सब कार्यवाई हो गई, और तिसरा था बैंक में, कि बैंक के अवज ना होते भी ओर टाइम करके उन्होंने उस लेडी के लिए काम किया था, ऐसे वो तीनों जगा काम करके मेरा 12 गंटे में त्रीव त्रीक्रम ने करिया, यह मेरा त्रीक्रम जल का अनुव है, हर्यों मैं अंबग्य हूँ